नमस्कार दोस्तों, मैं हूं mukta dixit astrologer. आज हम बात करेंगे आपका शुक्रवार का मार्केट कैसा रहेगा, क्या आपका राशिफल होगा, क्या टारगेट रह सकता है, तो ये सारी जानकारी आपको दी जाएगी। लेकिन सबसे पहले आप यह बात हमेशा ध्यान में रखें, यह निर्देश ध्यान में रखें कि हमारी जो गणनाएँ रहती हैं एस्ट्रोलॉजी के बेस पर रहती हैं। जब भी आप मार्केट में काम करें, मार्केट का रुख देखें, अपने स्व विवेक का उपयोग जरूर करें। उसके बाद आप ज्योतिष के टिप्सों को देख सकते हैं। जैसा कि आज सुबह मैंने आपको एक वीडियो दिया था जिसमें बतलाया गया था कि निफ्टी का क्या टारगेट रह सकता है और गोल्ड के लिए और सिल्वर के लिए आपको टारगेट बतलाए गए थे कि क्या टारगेट जा सकते हैं आज। तो जी हाँ दोस्तों, और तो मैंने जैसे निफ्टी के लिए आपको बतलाया था कि यदि 16,111 निफ्टी पार कर लेता है तब वह 200 वाला जो है रेंज छू सकता है, लेकिन यदि 111 पार नहीं कर पाएगा तो 15,937 तक जा कर के और नीचे भी जा सकता है। तो यह मैंने वीडियो में आपको जानकारी दी थी जो कि पूर्णतः सत्य साबित हुई। इसके बाद हम देखते हैं कि गोल्ड के लिए जो मैंने जानकारी दी थी आप लोगों को कि यदि हाई पे जाता है तो 50,860 तक जा सकता है, लेकिन 700 750 तक ही गया। और डाउन की स्थिति मैंने आपको 50,560 बतलाई थी, लेकिन जो और भी डिटेल हम देते हैं उसमें मैंने 50,200 पॉइंट तक का गोल्ड मैंने आपको जो क्लाइंटों को दिया था। तो आज गोल्ड आपने देखा होगा अच्छी मद्दी देखने के लिए हमें गोल्ड में मिली। और सिल्वर के लिए भी मेरा जो लास्ट आंकड़ा था उसमें 55,900 तक का रेंज मैंने डाउन पे दिया था, लेकिन इससे ज़्यादा भी आपका मार्केट गोल्ड सिल्वर में गिरा। तो जी हाँ दोस्तों, जो एस्ट्रोलॉजी के बेस पे ये गणनाएँ दी जाती हैं यह सही निकलती हैं। इन सारी चीज़ों के लिए बहुत अधिक मेहनत करनी पड़ती है, तब हम जा कर के ये गणनाएँ कर पाते हैं। जी हाँ दोस्तों, यदि आप भी gold, silver, Nifty, Nifty bank, crude oil आदि का दैनिक, वीकली, मंथली प्रेडिक्शन लेना चाहते हैं तो कार्यालय के नंबर पे आप संपर्क कर सकते हैं। और इसके साथ यदि आपकी कुंडली में मार्केट में लाभ के योग हैं तभी काम करें, ना हो तो व्यर्थ पैसा ना गंवावें। जो भी मार्केट में नए जुड़ते हैं या नया काम करते हैं उन सभी लोगों को यह बात ज़रूर ध्यान में रखनी चाहिए। बहुत से लोगों के फ़ोन आते हैं कि हमने 2 महीना वीडियो किसी का देखा और फिर हमने काम किया, तो ऐसे बिल्कुल ना करें। जब तक आपको स्वयं की नॉलेज ना हो मार्केट की, आप बिल्कुल काम करके अपना पैसा व्यर्थ ना खोएं। और इसके साथ मार्केट की पूरी जानकारी आपको रहना चाहिए, कब आपको एंटर होना है, कब एग्ज़िट होना है, यह आपको पूरी तरीके से पता होना चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम देखेंगे कि कल का मार्केट आप क्या रहेगा। तो आज की जो भविष्यवाणियाँ की गई थी वह लगभग सभी सत्य साबित हुई। और जैसे अब कल देखते हैं कि कल का मार्केट क्या बन सकता है। तो ग्रह स्थिति के अनुसार अब हम कल देखेंगे। तो पंचांग देख लेते हैं। सबसे पहले शुक्रवार का दिन रहेगा, 15 जुलाई 2022, श्रवण नक्षत्र का प्रभाव रहेगा शाम को 5:30 तक। इसके बाद धनिष्ठा नक्षत्र का प्रभाव रहेगा। कल पंचक प्रारंभ हो रहे हैं तो यह भी मार्केट को बहुत अधिक प्रभावित करते हैं और मकर राशि का प्रभाव कल पूरे दिन रहेगा। तो इसके प्रभाव से क्या स्थिति बनेगी, तो सबसे पहले राशिफल ही देखते हैं। तो मेष राशि वालों के लिए कल कुछ लाभ कुछ हानि के मिश्रित योग हैं, लाभ मिलते ही मार्केट से बाहर रहें। वृषभ राशि वालों के लिए कल लाभ का योग है। मिथुन राशि वालों के लिए मिश्रित योग है, लाभ हानि का, लाभ मिलते ही बाहर हो जाएं। krk राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ, काम करके लाभ मिलेगा। सिंह राशि वालों को हानि होगी, काम ना करें तो बेहतर रहेगा। और कन्या राशि वालों के लिए पूर्ण लाभ का योग बना हुआ, काम करके लाभ मिलेगा। तुला राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ है, काम करके लाभ मिलेगा। वृश्चिक राशि वालों के लिए भी लाभ का योग बना हुआ है। अगली राशि आती है आपकी धनु राशि। जी हाँ दोस्तों, धनु राशि वालों के लिए भी मिश्रित योग है लाभ हानि का। तो यदि लाभ हो जाता है तो मार्केट से बाहर हो सकते हैं। मकर राशि वालों के लिए हानि हो सकती है, सावधानी पूर्वक काम करें या ना करें, बड़ा इन्वेस्टमेंट ना करें, लॉस हो सकता है अधिक। कुंभ राशि वालों के लिए पूर्ण हानि बन रही है, सावधानी रखें। और मीन राशि वालों के लिए जो है कल लाभ का पूर्ण लाभ का योग है। तो जो मैंने आपको राशिफल बताया, आप चालू नाम की राशि और अपनी जन्म नाम की राशि, चालू नाम की राशि से देख सकते हैं, लेकिन हमें सूक्ष्म प्रेडिक्शन अपनी जन्म पत्रिका से करवाना चाहिए। तो जी हाँ दोस्तों, अब हम आगे देखते हैं कि किस प्रकार से ग्रह स्थिति बन सकती है और क्या आपका मार्केट रहेगा। तो जैसे आज निफ्टी का चार्ट देखा, इसमें सुबह क्योंकि मैंने 9 से 10 पे अप बताया था तो अप में आपका मार्केट चला। इसके बाद कुछ डाउन की जानकारी दी गई थी तो मार्केट जो है डाउन, और उसके बाद सबसे ज़्यादा मंदी जो हमें देखने मिली है 2:15 पर देखने को यहाँ पर मिली, जहाँ पर आपका मार्केट 15,866 तक गिरा और इसके बाद पुनः मार्केट में थोड़ा बहुत रिकवरी हमें देखने को मिली थी। तो जी हाँ दोस्तों, इस प्रकार से ये आपका चार्ट चला था। अब कल क्या स्थिति बन सकती है, तो सबसे पहले हम देखते हैं कल ग्रह स्थिति के अनुसार यदि देखा जाता है तो सुबह 9 से लेकर के लगभग 12 बजे के बीच में यहाँ पर भी कल जो है अप डाउन की स्थिति बराबर चलेगी, लेकिन जो है थोड़ा बहुत सुधार की स्थिति जो बन सकती है वह बन सकती है आपके 12:30 से 1:30 बजे के बीच में यहाँ सुधार देखा जा सकता है। और कल भी डाउन की स्थिति ही ग्रह स्थिति के अनुसार समझ में आ रही है, तो कल भी मंदी देखी जा सकती है। तो जी हाँ दोस्तों, वीडियो देखने के लिए धन्यवाद, नमस्कार।